नाजरीन वो अजीज तुलबा, आदाव, मौलाना आजाद नैश्टल उर्दू युनिवर्सिटी के इस तालिमी प्रोग्राम में मैं शाहिस्ता परवीन, आप सभी का खेर मगदम करती हूँ आज का मौदू एक्तिसाब के असूल बीएट साल अवल के तुलबा के लिए है इस सबक के सुनने के बाद एक्तिसाब के असूल को बयान कर सकेंगे एक्तिसाब के इवितिदाई वो सानुए असूलों के दर्मियान फर्क बता सकेंगे एक्तिसाब के असूलों को वाज़ करने के लिए मज़िद मिसाल बयान कर सकेंगे एक्तिसाब के असूल को मुस्तक्बिल में दोरान तद्रीश इस्तेमाल कर सकेंगे अजीज तुल्बा, बहुत से माहिरीने नफसियात ने मुक्तलिफ तजर्बात की बुनियाद पर एक्तिसाब के उसूलों की खोज करने की कोशिश की है लेकिन थांडाइक ने सीखने के अमल को वाज़ करने की गरत से जिन उसूलों की दर्याक्त की है वो ज्यादा एहमियत के हामिल है इसलिए इन्हें थांडाइक के सीखने के उसूल भी कहा जाता है Thorn Dike के जरिये इजात किर्द एक्तिसाब के असूलों को दो जुंग्रों में तक्सीम किया जा सकता है एक्तिसाब के इक्तिदाई असूल, एक्तिसाब के सानुवी असूल एक्तिसाब के इक्तिदाई असूल, Primary Laws of Learning के तहत आने वाले असूल है उसूल आमादगी, Law of Readiness, उसूल मश्क, Law of Exercise, उसूल तासीर या असर, Law of Effect इप्तिदाई में एक्तिसाब के सिर्फ तीन ही इप्तिदाई असूल थे लेकिन बाद में थान्डाईक ने कुछ तनकीद के बाद मौझूदत तीन असूलों के साथ एक और इस्तिला वाबस्तगी को जोड़ दिया इस तरह एक्तिसाब के इप्तिदाई असूलों में एक चौथा असूल, असूल वाबस्तगी को शामिल कर दिया और इस तरह अभिक्तिसाब के इप्तिदाई चार असूल हैं असूल आमादगी, लाओ रेडिनेस, असूल मश्क, लाओ अफ एक्सरसाईज, असूल तासीर या असर, लाओ अफ इफेक्ट, असूल वाबस्तगी, लाओ बिलोंगिंगनेस सीखने के सान्वी असूल, सिकंडरी लाओ अफ लर्निंग के तहत, असूल रुजहान या रवाईय, लाओ अफ एक्टिट्यूट, कसीर अमल का असूल, लाओ अफ मल्टिपल रिस्पॉंस, जुजवी अमल का असूल, लाओ पार्शल अक्टिविटी, असूल मुशाबहत, लाओ अफ अनलोगी, इस तरह की तबदिली का असूल, लाओ असूसियेटिव शिफ्टिंग, थॉन्डाइक के एक्तिसाब का पहला असूल, आमादगी का असूल है, इस असूल के मताबिक हम कोई चीज तभी सीख सकते हैं, जब हम खुद उसको सीखने के लिए तयार हूं, बिना तयारी के किसी भी काम को मुकमल नहीं किया जा सकता, थॉन्डाइक के बिल्ली और पिजरे के तजुर्बे में बिल्ली का भूका रखना इसलिए जरूरी होता है, कि भूक का एसास होने पर ही वाखाना हासिल करने के लिए तयार होगी, साथ ही अगर उसे खाना ना दि कीन हासिल करने के लिए हम उस काम को करने के लिए तयार हो, इस तरह मश्क वो तासीर के उसूल और आमादगी का उसूल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इस उसूल को इस मिसाल के जरीए समझा जा सकता है कि एक बच्चे को नीदा रही है और उसी वक्त उसकी मां उसे ख खाना लेकर खाता है, और अगर खाना मिलने में देर हो जाती है, तो वो रोने और चिलाने लगता है, इसका सीधा मतलब यही हुआ कि रात में वो खाना खाने के लिए तयार नहीं था, लेकिन सुब वो खाना हासिल करने के लिए आमादग और बेचैन था, कम्रजमात की को पढ़ने के लिए तयार भी है या नहीं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुल्बा को पढ़ने के लिए आमादा ना देखकर खुद उस्ताद भी सुस्त हो जाए बलकि इसका मतलब यह है कि तुल्बा को तालीम देते वक्त असातज़ा को सबसे पहले ऐसा माहौल बनाना चाहिए जिसे तुल्बा में पढ़ने वो मवाद मजमून के लिए दिल्चस्पी आमादगी वो महरिका पैदा हो जाए यानि वो सीखने के लिए तैयार वो आमाद हो जाए इसके लिए जरूरी है कि तुल्बा को पढ़ाया या सिखाया जाने वाला इल्म या अमल हस्ब सीखने के लिए या नया काम करने के लिए एक जहनी तैयारी है मेंटल प्रिपरेशन और रेडिनेस जब दक मन या जहन तैयार नहों कुछ कर पाना नहाय दुश्वार होता है माहिरीने नफसियात के मताबिक एक घोड़े को आप खीच कर तालाब तक ले जा सकते हैं लेकिन उसे पानी पीने के लिए मजबूर नहीं कर सकते लिहाजा सीखने के लिए तैयारी या आमादगी का होना नहायत ही जरूरी है थांडाई का मानना है कि किसी मुहरिक के वास्ते बार बार रद्य अमल करने से दोनों के दर्मियान एक रिष्टा काइम हो जाता है बार बार मश्क करने से उस रिष्टे में पुख्तगी आ जाती है और मश्क छोड़ देने पर उस रिष्टे में कमजोरी आ जाती है इस तरह जितनी ज्यादा मश्क की जाती है अमल उतना ही आसान हो जाता है और वो अमल सीख लिया जाता है दोसरे लफजों में हम कह सकते हैं कि वो अमल हमारे रवये में शामिल हो जाता है और उससे इस्तिफादा करते हैं बार बार मश्ख करने से हमारे अज़ा और जहन उस अमल को खुद बखुद करने लगते हैं और उसे करने में गलती नहीं होती है। यही मश्ख का असूल है। इसके दो जीली असूल है। इस्तेमाल का असूल लाफ व्यूज। अदम इस्तेमाल का असूल लाफ बिस्यूज। जिस अमल ये काम को बार-बार किया जाता है वो सीख लिया जाता है जिसे हम इस मिसाल की मदद से समझ सकते हैं बार-बार दोहराते रहने पर कोई नजब बासानी याद हो जाती है उसी तरह से साइकल ये स्कुटर चलाना, टाइप करना और क्रिकेट वगेरा बार-बार इसके मुताबिक अगर सीखा हुआ अमल या काम का इस्तेमाल ज्यादा दिनों तक नहीं किया गया तो वह भूल जाता है जैसे की टाइपिंग ज्यादा दिनों तक ना करने से भूल जाती है और याद की हुई नजम भी भूल जाएगी थांडाइक के बताए गए एक्तिसाब के असूलों में तीसरा तासीर का असूल है इसे तसकीन वो बेचैनी का असूल भी कहा जाता है इस असूल के मताबिक जिस काम या अमल को करने से हमें सुकून हासिल होता है उसे हम बार बार करना चाहते हैं जिस काम को करने से हमें परिश सुकून मिलता है और साथ ही काम करने में दिल्चस्पी भी होती है अगर उसे ना करने दिया जाए या उस काम में रुकावट हायल की जाए तो हमें बेचैनी होती है इस काम को करने से परिशानी होती है अगर उसे करने से बच जाएं तो सुकून मिलता है इस बात से मालूम होत कि एक्तिसाब के अमल में नतीज़ और तासीर का अहम किरदार होता है तालिम में इनाम और सजा का असूल इसी तरफ इशारा करता है जिस काम को करने से बच्चे की तारीफ होती है या उसे इनाम दिया जाता है तो उसे बार बार और अच्छी तरह से करने की कोशिश करता है इ इस काम को करने से उसे सजा मिलती है या उसकी शिकायत की जाती है उसे करने से वो बचना चाहता है इसलिए मौलिम को इस कानून का इस्तेमाल नफसियाती धंग से करना चाहिए मौलिम को बच्चे के सामने ऐसे हालात पैदा करना चाहिए जिस से उसे ज्यादा से ज्यादा इत्मिनान महसूस हो और वो काम को एक्तिताम तक पहुचाने में कामयाब हो सके तारीफ, इनाम, सजा वो शिकायत का सही वक्त धंग से इस्तेमाल करके इस कानून से फायदा उठाने की कोशिश करना चाहिए इस वसूल के जरीए बच्चों में अच्छी आदतों की तश्कील की जा सकती है और उन्हें गलत आदतों से बचाया जा सकता है हम इसे इस मिसाल की मदद से समझ सकते हैं अगर कोई बच्चा घर में कीमती सामान को तोड़ता है या कोई नुकसान करता है और पूछने पर सही सही बात बता देता है इसके सच बोलने पर अगर उसे थोड़ी बहुत हिदायतें देकर उसकी तारीफ की जाती है तब वो बाद में भी सच बोलने की कोशिश करता है और मुस्तक्बिल में कोई गलती करने पर हकीकत बता देता है लेकिन अगर इसके बरखलाफ उसकी गलती मानने और सच बोलने पर भी उसे डाटा, फटकारा और पीटा जाता है तब वो बाद में सभी गलतीयों को चुपाने की कोशिश करेगा और सच बोलने से बचेगा यानि जूट का सहारा लेने लगेगा जिससे उसमें जूट बोलने की गलत आदत का फरोग होगा लेहाज़ा सरपरस्तों और मुलिमीन को हमेशे इस बात को जहन में रखकर बच्चों से बरताओ करना चाहिए थानडाइक ने अपने इतिदाई तजर्बों की बुनियाद पर तासीर के उसूल को पेश किया था इस उसूल का मतलब है कि इनसान आसानी वो सुकून से होने वाले अमल को याद रखता है और तकलीब्दे अमल को भूल जाता है लेकिन बाद में उसने इस असूल में इसलाह करके बताया कि आसानी वो सुकून से होने वाले तजर्बात की तरह ही कड़वे और तकलीब्दे अमल भी याद रहते हैं इसी बुनियाद पर उसने वाबस्तगी के असूल से आगाह किया इस असूल के मताबिक जिस हवाले से जो बात होती है उसी हवाले से दोबारा पेश आने पर वो बात याद आ जाती है मतलब कि जिस तरह मकसद को हासल करने में कारामद अमल याद रहते हैं उसी तरह मकसद की राह में हायल होने वाली रुकावटें भी याद रहती हैं और हम रुकावट पैदा करने वाले अमल से बचते हैं और उन्हें दूर करने की हर मुम्किन कोशिश करते हैं थांडाई के तजर्बा में भूकी बिल्ली के जरिये हुसूल मकसद में मदद ना करने वाले और घैर जरूरी अमल को धीरे धीरे छोड़ दिया जाता है वाबस्तगी के उसूल की तालीम के मैदान में भी बहुत अहमियत है इसके मताबिक नाकामी ही काम्याबी के लिए राह मुआर करती है लहाजा एक अच्छे उस्ताद को तुल्बा के सामने मसायल पेश करके उसे उन्हें खुद हल करने के लिए उकसाना चाहिए इस तरह पहले तुल्बा गलतियां करेंगे और उन गलतियों को वही सुधारेंगे और आखिर में सही हल तलाश कर लेंगे ऐसा करने से तुल्बा को सीखने का अच्छा मौका हासिल होता है लेहाज़ असातज़ को मसले के हलका तरीक बताने के बजाए उन्हें हल ढूडने में मदद करना चाहिए और गलतियों की तरफ इतना ध्यान मैल करना चाहिए कि वो खुद उन गलतियों को दूर कर सके इस तरह वाबस्तगी के उसूल को जहन में रखकर उस्ताद तुल्बा को सीखने का अच्छा मौका फ्राहम कर सकता है रुजहान के उसूल के मताबिक किसी मुहरिका के वास्ते कोई इनसान कैसा रद्द अमल करेगा यह उसके जहनी रुजहान पर मुनहसर करता है प्यारे बच्चों हम इसे इस मिसाल से समढ़ सकते हैं रख्स वो म्यूजिक की तरफ कशिश खुद बखुद होती है लेकिन अगर किसी इनसान के साथ कोई हादसा पेश आया हो तब उसे रख्स वो म्यूजिक में कोई मज़़ नहीं आएगा और वो उस जगह पर रुकना भी पसंद नहीं करेगा इसी तरह यह भी जरूरी नहीं है कि हर इनसान हर काम को सीखने और समझने के लिए तयार हो काम या अमल के वास्ते इनसान की पसंद और नापसंद भी उसके सीखने को मुतासिर करती है थौन डाइक ने वाज़ किया कि जब इनसान के सामने कोई मसला पेश आता है तो वो उसको हल करने के लिए मुतादित कोशिशें करता है और आखिर में जिस कोशिश से उसे काम्याबी मिलती है उसी का इंतखाब वो मसला को हल करने के लिए करता है इसे ही एक्तिसाब कहते हैं इसलिए यह जरूरी है कि सीखने के लिए मौलिम को मसले का हल सोचने और उसे सही हल का इंतखाब करने के मौाके फराहम करना चाहिए थांडाइक ने यह वाज़े किया कि अगर मसले को छोटे छोटे हिस्सों में तक्सीम कर दिया जाए और फिर एक-एक हिसे का हल दर्याप्त किया जाए तो बड़े से बड़े मसले का हल आसानी से किया जा सकता है उन्होंने यह भी बताया कि सीखने वाले अमूमन मसले के कुछ अहम अर्जा को मुन्तखब कर लेते हैं और उन्हें अपने रद अमल की बनियाद बना कर मसले का अजाला करते हैं यह सीखने का फितरी तरीका है इसलिए यह जरूरी है कि मतालिम को सीखने की तरगीब और मौ पनिज ir एता है तो उससे उसी तरह के मसले को हल करने में की घई अपनी कोशिशों को याद करता है उन्से मोधिना करताहे और हस्बे मताबिक रद्यामल करताहे इस वसूल को मुसाबहत के ऊसूल का दिया गया है इसलिए जरूरी है कि मुतालिम को हस्ब मताबिक साबका मालूमात की याद देहानी कराने और उसके इस्तेमाल के मुआके फराहम कराए जाएं थाणडाइक ने एक बिली के सामने एक मचली रख दी और बिली को स्टैन्ड अप कहकर पिछले दो पैरों पर ख़ड़े होने की ट्रेरिक दी कुछ दिनों बाद या देखा कि बिली सिर्फ स्टैनड अप कहने पर खड़ी हो जाती थी पहली हालत में मशली मुहरिका थी और पिछले दो पैरों पर खड़ा होना उस मुहरिका के ताई बिल्ली का रदे अमल था दोसरी हालत में स्टैंड अप की आवाज ने मुहरिका का काम किया इसे थांडाइक ने ये नतीजा अक्स किया कि दो महरिकात में इश्टिराकियत कायम होने पर एक महरिका के ताइं होने वाला रद्ध अमल दूसरे महरिका के ताइं भी होने लगता है इसे उन्होंने इश्तिराकी तगदीली का असूल कहा है यह असूल पालो के असूल की दूसरी शक्ल है बच्चों को हुर्फ तहजी सिखाने के लिए उसे अनार कहलवाने के पीछे भी यही असूल काम करता है क्योंकि बार बार ऐसा कहने से तुल्बा अलिफ की आवाज निकालना या बोलना सीख जाते हैं और उसको बार बार देखने से हुर्फ अलिफ को पहचानने लगते हैं इस तरह अनार से अलिफ की तरफ इश्तिराकियत हो जाती है लेहाजा तालिम के मैदान में इस उसूल की बहुत अहमियत है एक उस्ताद मुक्तलिफ हालात में इस उसूल का तालिम के मैदान में इस्तिमाल कर सकता है तॉन्डाइक ने सीखने के अब्तिदाई वो सानवे उसूलों की दर्याफ्त मुक्तलिफ वो मुनासिब तजर्बात की बुनियात पर की है लिहाज़ा इन असूलों को तालीम और कम्रजमाद की तालीम में अहम मकाम हासिल है इसकी तालीमी अहमियत को मुक्तसरन बयान कर सकते हैं किसी नए इल्मों सबक को पेश करने से पहले तुलबा को जहनी तोर पर तयार करना बहुत जरूरी होता है इसलिए असाद़ा के जरीए कम्रजमाद की तद्रीष में हर एक सबक को पेश करने से पहले तमहीद के जरीए तुलबा में दिल्चस्पी पैदा करने की कोशिश की जाती है इसका सीधा ताल्ब आमादगी के असूल से है कमरजमाद की तालिम के वक उस्ताद के जरिये तुल्बा को महर्रिक किया जाता है उन्हें अच्छे कामों के लिए इनामाद दिये जाते है उनकी काम्याबी के बारे में उन्हें आगा किया जाता है उनकी गलतियों को दूर करने की कोशिश की जाती है ये सब काम इस नजरिये से किये जाते हैं कि तुल्बा को ज्यादा से ज्यादा तस्कीर मिल सके ये सारी बातें तासीर के उसूल के तहट आती है कमरजमात के मश्क की बहुत अहमित होती है इसी वज़े से तुल्बा को नए मवाद मजमून को बार बार दोहराने की तरफ रागिप किया जाता है बार बार मश्क करने या दोहराने से दिया जाने वाला इल्म, मुस्तहकम या देरपा हो जाता है यह बात उसूल मश्क के पहत आती है उस्ताद को तद्रीस से गब्ल तलबा की रवेए को भी देखना पड़ता है क्योंकि अगर तलबा की तबियत ठीक नहीं है तो तद्रीस का कोई फाइदा नहीं होगा तलबा को मसलέ के हल करने का मौका देने में मुझताधिद अमल का यसूल लागू होता है मसले के हल के लिए मुक्तरी पहलों को समझने के लिए सूज का तजर्बा करने में जुजवी अमल का असूल काम आता है इस तरह उस्ताद तुर्बा को नया इल्म तभी दे पाता है जब वो पुरानी बातों को अपना लेता है साथ ही श्तिराकी तबदीली के असूल के तहट फितरी रवईय को मतलूबर रवईय के काएं मकाम करना भी असादज़ के लिए जरूरी होता है अजीज तुल्बाव तालिबात आज के प्रोग्राम में हमने एक्तिसाब के असूलों से वाक्फियत हासल की इक्तिसाब के इव्टिसाब के असूलों के तरमयान फर्क देक 58 असूलों को मिसालों के जरिये समझने की कोशिश की मैं समझती हूँ कि एक्तिसाब से मुतीं हों की आज के सबक में फ्रहम की गई मालुमात मुफीद हो कारामत थाभित होगी इस मौजू से मुटालिक मजीद मालूमात हासिल करने के लिए आप स्क्रीन पर दी जाने वाली कुतुब का मुटाला कर सकते हैं तालिमी नफसियात डॉक्टर तलत अजीज तालिमी नफसियात के पहलू डॉक्टर आफ़ाक नदीम खान, सैयद माज हुसैन अधिगम करता का विकास और शिक्षन अधिगम प्रक्रिया डॉक्टर सियाराम यादो मजीद जानकारी के लिए आप हमसे इस पते पर राप्ता भी कर सकते हैं नाजरीन वो अजीज तलबा आज की तालिमी निशिस्त में फिल हाल इतना ही आइन्द एक नए उन्वान के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए एजाज़त दीजे आद आप कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल